हलो एवरिवन आज की पिककार डिटिंग का टॉपिक है फ्यूचर स्पाउस आपके फ्यूचर स्पाउस की परस्नालिटी कैसी रहेगी आप दोनों के बीच में कमपार्टिबिलिटी कैसी रहेगी आप दोनों के बीच का इक्वेशन कैसा रहेगा आप दोनों कहां मिलेंगे क के उपर कैसा रहेगा उनका first impression आपके उपर कैसा रहेगा ये सारे questions के answers डीटेल में जानने की कोशिश करते हैं हैलो दिस इस होलिस्टिक खिलर वेदी का उज़ा और अगर आप astrology निमिलोजी टैरो कार्ड रिडिंग में इंट्रेस्टेड है तो मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की notification आप लोगों को मिले और कोई important वीडियो आप लोगों से मिस न हो अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छे लगती है तो इसे like कीजिए, share कीजिए, comment में अपना feedback मुझे जरूर बताईए यहाँ पर मैंने चार ग्रूप्स बनाए है, आपको intuitively एक ग्रूप को select करना है अगर आप लोगों चाहो तो वीडियो को pause करके, meditate करके भी अपना ग्रूप चूज कर सकते है अगर आप लोगों को इसमें कोई दिक्कत जारी हो, तो आप 1 to 4 की cheats परना लीजिए, एक cheat उठाईए, उसमें जो number लिखाओगा, वो ही आपका group होगा अगर आप लोगों का ध्यान दो groups की तरफ जा रहा है, तो आप दोनों groups की prediction भी देख सकते है description में मैंने timestamp दिया है, आप लोग अपने group की reading directly enjoy कर सकते है तो मैं explain कर देती हूँ, group 1, group 2, group 3, और group 4 तो आए स्टार्ट करते हैं group 1 से hello group 1, तो आए देखते हैं कि आपके future spouse की personality कैसी होगी आप दोनों के बीच compatibility कैसी होगी, आप उनसे कब, कहां और कैसे मिलेंगे और भी कोई additional information मुझे अगर मिलती है, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ share करूँगी तो आपके जो future spouse है, वो बहुत ही जदा charismatic personality हो सकती है, बहुत जदा ambitious हो सकते है लोग उनको as a role model भी देख सकते है, वो एक motivational speaker होने के भी chances है या फिर वो बाते ऐसी करेंगे कि लोग उनसे inspire हो जाएंगे या motivate हो जाएंगे, ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है उनकी communication skill बहुत ही अच्छे हो सकते है, उनमें leadership qualities हो सकती है और वो अपने goals के प्रतीब बहुत जदा focused रह सकते है अगर वो female है तो वो बहुत ही जदा confident, warm hearted और graceful personality हो सकती है बहुत ही independent personality भी हो सकती है, यह लोग financially independent भी हो सकते है यहाँ पे मैं तीन cards को pull करूंगी, इसमें से दो cards आप दोनों की personality को represent करेंगे मैं दोनों भी energies को describe करूंगी, आप जिससे भी resonate होते हो वो आप हो और दूसरे आपके future spouse है, तीसरा card आप दोनों की बीच का equation describe करेगा आप दोनों की बीच में कैसे, आप दोनों का रिष्टा कैसे रहेगा, आप दोनों की compatibility कैसे रहेगी आप दोनों की बीच में chemistry कैसे रहेगी, यह दर्शाएगा, तो start करें जब तक मैं card shuffle कर रही हूँ, आप लोग भी meditate कीजिए, देखते ही कि आप लोगों के लिए क्या कुछ निकला है first personality के बारे में मैं आप लोगों को बता दू, आप लोग बहुती जदा positive attitude वाले लोग हो और आप लोग बहुती जदा optimistic हो, आप long term plan बनाते हो, और हमेशा सही गलत की पहचान आप लोगों को रहती है और आप हमेशा सही रहा चुनते हो, कोई short cuts नहीं लेते हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पे समझ में आ रहा है बहुती जदा balance personality आप हो, आपको emotions और practical approach दोनों का एक perfect blend मुझे यहाँ पे दिखता है आप से मिलके लोग फिदा हो जाते हैं, ऐसी आपकी personality रह सकती है आपका औरा बहुती जदा bright हो सकता है दूसरी personality भी बहुती powerful मुझे यहाँ पे दिख रही है इन में inner strength गजब की है, ये life के challenges से बिलकुल नहीं घबराते है और उनको courage के साथ, strength के साथ face करते है और मुश्किल से मुश्किल situation में भी ये लोग बिलकुल भी नहीं टकमगाते है ऐसी इनकी personality है इन लोगों में दया भाव बहुत जादा है, ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है इन लोगों में forgiveness की quality भी हो सकती है, ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पे आ रहा है इनकी inner strength कजब की है, ये लोग easily affect नहीं होते है और ठंडे दिमाग से सारी चीज़े handle करते है, ऐसा मुझे यहाँ पे समझ में आ रहा है ये आपकी current energy भी हो सकती है, या फिर आप लोगों की ये future energy भी हो सकती है ये भी possible है कि कुछ दिन बात आप ऐसी personality बन सकते है तो आईए देखते हैं कि आप दोनों की बीच का equation क्या कह रहा है मुझे इसे लगता है कि जब आप दोनों मिलेंगे, जब आप लोगों का union होगा तब आप और जदा evolved person में transform हो जाएंगे, आप दोनों और जदा समझदार हो जाएंगे और इस रिष्टे को आप लोग बहुत जदा maturity के साथ निभाएंगे, ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है आपकी personality जो है, उसमें कुछ flaws ज़रूर होंगे, जब आप दोनों एक दुसरे से मिलेंगे तब वो flaws जो है, वो धिरे धिरे कम हो जाएंगे, और आप आपकी weakness पे काम करने लग जाएंगे ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है तो आप दोनों का equation बहुत ही mature है, ऐसा मैं आप लोगों को बता दू और यहाँ पे प्यार से जादा care और respect मुझे यहाँ पे दिख रही है दिरे दिरे आप लोगों का प्यार develop होगा, मगर जब आप लोग फर्स टाइम मिलेंगे तब आप लोगों के मन में एक दुसरे की पती respect होगा और आप दोनों एक दुसरे की care करेंगे, जब आप लोग रिष्टे में बदेगे तब आप दोनों एक दुसरे की care करेंगे और फिर धीरे धीरे वो रिष्टा care से प्यार में बदलेगा, ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है यहाँ पे मुझे arranged marriage की possibility ज़्यादा समझ में आ रही है पर ऐसा नहीं है कि आपकी love marriage होगी ही नहीं majority लोगों के लिए यह arranged marriage है, ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है आप दोनों के बीच का रिष्टा और ज़्यादा गहराई से समझने की कोशिश करते है आप दोनों के बीच की compatibility कैसी रहेगी, chemistry कैसी रहेगी और आप लोगों का रिष्टा कैसा रहेगा यह और ज़्यादा डिटेल में जानने की कोशिश करते है आप उनकी captivating eyes होने के chances है और उनकी वो ऐसे look देंगे कि जहां वो देखेंगे वहीं एक रिष्टा कायम कर लेंगे इस type का उनका look होगा ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है आप दोनों इस रिष्टे को बहुत maturity के साथ निभाएंगे ऐसा मैंने पहले भी बोला था आप दोनों दो अधुरे हिसे हो जो एक दूसरे से मिल के complete हो जाएंगे ऐसा भी मुझे indication मिल रहा है और आपके जो future spouse है वो हुकम के एक के रहेंगे जहां पर आप उनको problems बताएंगे वो आपके problems को चुटकियों में solve करने वाले इंसान भी हो सकते है ऐसा नहीं है कि आपके relationship में कोई problem ही नहीं आएगी थोड़े से healthy fights में यहाँ पर देख सकती हूँ मगर जिससे हम प्यार करते हैं उसे के साथ हमको शिकायती भी होती है वैसा ही कुछ रिष्टा में यहाँ पर देख सकती हूँ तो कुछ healthy fights में आप लोगों में होंगे मगर आप लोग उनको बहुती ज़दा maturity के साथ handle करेंगे और day by day आपका bond बहुत strong हो जाएगा और एक mature रिष्टा में यहाँ पर देख सकती हूँ यह possibility मुझे समझ में आ रही है कि आपके थोड़ी से late marriage हो रही है इसलिए आप उतने mature हो गए हो यह रिष्टा कैसे निभाना है क्या निभाना है इसके awareness आप में जब आ जाएगी तब आप इस रिष्टे में बंद रहे हो इसलिए भी आपका रिष्टा बहुत mature है ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है बहुत ही खुबसूरत रिष्टा मैं यहाँ पर देख सकती हूँ तो और भी कुछ cards निकाल के देखते हैं कि आप लोगों के लिए क्या messages निकले है एक strongest possibility यह भी है कि आप लोग आपके workplace पे मिलोगे या फिर आपके works related कोई connection आप दोनों के बीच हो सकता है यह भी एक possibility हो सकती है तो आईए देखते हैं कि आप लोगों की meeting कैसी रहेगी आप लोग कब और कैसे मिलेंगे यह जानने की कोशिश करते हैं उनका first impression आपके उपर कैसा रहेगा और आप लोग कब और कैसे मिलेंगे इसमें से क्या close मुझे मिलते हैं वो सारी चीज़े देखने की कोशिश करते हैं मुझे ऐसे लगता है कि शादी के बाद अगर आप female हो तो आपके करियर में कुछ obstacles आ सकते हैं शुरुआत के दिनों में मगर बाद में आप आपका करियर परस्यू कर सकते हैं ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है फिर से fire energy बहुत prominent उभर की आई है उनको injustice बिल्कुल tolerate नहीं होता होगा ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है lawyer या judge भी हो सकते हैं या फिर कोई businessman भी हो सकते हैं मगर वो जो भी है बहुत ज़दा work garlic है और उनको वो अपने काम को बहुत ज़दा seriously लेते हैं ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पर मिल रहा है वो जो अपने field में वो उच्चाई पर पहुंच के हैं ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है तो आप लोग आपके work related place पे मिल सकते हो या फिर काम से related कोई एक connection आप दोनों के बीच में हो सकता है या फिर आप लोग social media के जरीये मिल सकते हो ये भी एक prominent ये भी एक possibility उभर की आई है मुझे ऐसे लगता है कि आप लोग year end में मिल सकते हो after दिवाली आप लोग मिल सकते हो ऐसा एक thought मुझे यहाँ पे आ रहा है बहुत करीब का time नहीं आया है मगर आप लोग after दिवाली या फिर year ending के जो months होते है October, November, December ये months में आप लोग मिल सकते हो ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पे आ रहा है एक possibility मुझे ये भी समझ में आ रही है कि शादी लेट तै होने के वज़े से कही न कहीं आप लोग थोड़ से negative हो गए हो और खुद के उपर doubt करने लगे हो ऐसा भी एक indication यहाँ पे मिल रहा है मगर आप लोग जब आपके future spouse से मिल लोगे तो तब आपके सारे गिलेशी के वे दूर हो जाएंगे और आप बहुत खुश हो जाओगे ऐसा मैं आपको बता सकती हो अब जिस भी भगवान में यकीन करते हैं उनका ध्यान कीजिए देखते हैं उनकी तरफ से आपके लिए क्या guidance मिला है यहाँ पे आप लोगों को law of कर्मा में यकीन रखने के लिए कहा गया है आप जैसा करेगे वो ही आपके पास lot के आएगा अगर आप तो हमेशा बोलते वक्त आप लोगों ने कुछ भी अपशब्द नहीं निकालना है जिससे कि मेरी तो किस्मती खराब है मेरे साथ तो कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता है यह तो होना ही था यह सारी negative चीज़े negative words आप लोगों ने नहीं निकालने है क्योंकि जो हम बोलते है वही चीज़े जो हमारे thoughts होते है वही हम बोलते है और जो हम बोलते है वही चीज़े हम manifest करते है directly या indirectly हम वही सारे changes life में attract करते है तो अपने positive mindset रखना है अच्छा सुनना है अच्छा बोलना है और अगर कुछ blockages बना रखे तो उन्हें निकालना है ऐसा suggestion आप लोगों को यहाँ पे मिला है तो यह था मेरा analysis group 1 के लिए आई आगे बढ़ते है और group 2 के बारे में tarot cards क्या कह रहे है यह जानने की कोशिश करते है हेलो group 2 तो आई यह देखते हैं कि आपकी future spouse की personality कैसी रहेंगी आप उनसे कब और कैसे मिलेंगे आप दोनों के बीच की compatibility कैसी रहेंगी आप दोनों की बीच का equation कैसे रहेगा आप दोनों की बीच का dynamic कैसे रहेगा वो सारी teaser detail में जानने की कोशिश करते है जिन लोगों ने group 2 को select किया है वो बहुत ज़दा sensitive emotional लोग है ऐसा मैं आप लोगों को बता दू tender hearted, loving और caring personality है वो बहुत ज़दा emotional हो सकते है, loving और caring हो सकते है soft hearted हो सकते है, मगर weak नहीं रहेंगे वो trustworthy रह सकते है, बहुत helping nature, compassionate हो सकते है और वो लोगों की help करने के लिए बहुत ही तयार रहते है उनको charity करना अच्छा लगता है, लोगों की मदद करना अच्छा लगता है ऐसी एक बहुत ही loving और caring personality यहां पे उभर की आई है वो अपने patience easily lose नहीं करेंगे और बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ों को handle करेंगे शान्त दिमाग के व्यक्ति वो हो सकते है एक soft gentle personality यहां पे उभर की आई है मगर वो कमजोर बिल्कुल भी नहीं है ऐसा भी मैं आप लोगों को बता दू यहां पे मैं तीन cards निकालूंगी यहां पे मैं तीन cards निकाले है इसमें से दो cards जो है वो आपकी personality और आपके future spouse की personality को represent करेंगे और third card जो है वो आप दोनों की बीच का equation कैसा रहेगा आपका रिष्टा कैसा रहेगा आपके compatibility कैसे रहेगी यह represent करेगा मैं दोनों भी energies को describe कर देती हूँ आप जिससे भी resonate हो रहे हो वो आप हो और दूसरे आपके future spouse है ऐसा मैं आप लोगों को बता दू तो first personality यहां पे moon का card यहां पे निकल के आया है water और moon का connection तो होता ही है इसमें से एक जो personality है उसमें intuitive powers भी हो सकते है और वो बहुती ज़ादा introvert और shy भी हो सकती है ऐसा भी एक indication मुझे यहां पे मिल रहा है यह लोगों को open up होने में थोड़ा सा time लगता हो ऐसा भी एक possibility है यह धीरे धीरे open होते है अपनी मन की बाद यह जल्दी बताते नहीं है अपने emotions को बहुत अच्छे से express नहीं कर पाते है थोड़े से mood swings इनके हो सकते है यह लोग बहुती ज़ा creative हो सकते है जिससे चांद एक सा नहीं होता है वैसे ही इनके mood swings हो सकते है यह लोग easily motivate भी हो सकते है और easily demotivate भी हो सकते है थोड़े से dreamy किसम की यह लोग हो सकते है reality से दूर अपनी सपनों की दुनिया में रहना इनको पसंद होता है ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है यह लोग थोड़े से secretive और intuitive हो सकते है इनको decode करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है आप इनको जल्दी से समझ नहीं पाएंगे क्योंकि यह थोड़े से introvert होते है और इनको खुलने में थोड़ा सा time लगता है इनके मन में क्या चल रहा है इनके senses बहुत strong हो सकते है जिसे कि hearing हो गया या smell हो गया या vision हो गया वो बहुत ही अच्छा होने के chances है इनका sixth sense भी strong होने के chances है यह भी एक possibility है कि इनको थोड़ा सा guidance मिलता हो कुछ signals मिलते हो higher force की तरफ से यह भी एक possibility हो सकती है हो सकता है इस तरफ उनका ध्यान नहीं गया हो या फिर future में यह powers develop होने के भी chances है मगर इनका gut feeling ज़रूर strong होगा ऐसा मैं आप लोगों को बता दू इनके पास creative ideas हो सकते है यह creative field में अच्छा कर सकते है ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है यह लोग बहुत ही जदा ambitious होते है और अपने career goals को बहुत aggressively achieve करना चाहते है इस type की यह personality होती है इनका जो चेहरा होता है वो बहुत ही जदा glow वाला होता है glow इनके चेहरे पे आता है एक तेज इनके चेहरे पे रहता है और इनको देख के आपको समझ में आ जाएगा कि इनका औरा कितना bright है ऐसी एक personality यहाँ पे उभर के आई है इनमें leadership qualities बहुत अच्छी होती है यह लोग थोड़ी से dominating और bossy होने के भी chances होते है इन लोगों में self respect बहुत होती है और जब यह लोग कुछ सोच लेते है उसे करके ही मानते है थोड़ से जिद्धी किसम की लोग होते है इनको हमेशा number one position में रहना बहुत अच्छा लगता है मेरा inner voice यह कहता है कि यह आपके future spouse की energy है और यह आपकी energy है तो बहुत ही दो powerful personalities यहाँ पर उभर की आई है चंदासी शान और सूरज का मान यहाँ पर मुझे दिख रहा है दोनों भी बहुत powerful personality है यहाँ पर कुछ birth dates भी निकले है हो सकता है उनकी जो आपकी जो future spouse है उनकी birth date 1, 10, 19 और 28 होने के भी chances है आपकी future spouse को heel station से जदा बीचे इस पर जाना बहुत अच्छा लग सकता है तो आईए देखते हैं कि आप दोनों के बीच का equation कैसा रहेगा मुझे इससे लगता है कि यह marriage आपके लिए transformation का काम करेगा और आप inside outside बहुत जदा change हो जाएंगे और एक better person में transform हो जाएंगे ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है कुछ break up से आप लोग गुजर सकते हैं और कहीं न कहीं एक emotional wound आप लोग carry कर रहे हो यह भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है मगर आप लोगों ने उससे release कर देना है divine healing के लिए और आपका एक bright future है दोनों का ऐसा भी मैं आपको यहाँ पे बता सकती हो जो person आपके लिए बने ही नहीं थे वो आपकी life से चले गए है और जो आप deserve करते हो जो आपके लिए बने है वो person आपके life में आएंगे ऐसा भी मैं आप लोगों को बता दू तो यहाँ पे आपको move on करने का message मिला है अभी भी अगर आपके दिल के किसी कोने में वो अगर पुरानी यादे है जो वो यादे अगर आपको तकलीफ दे रही है तो उन्हें release करने की ज़रुत है ऐसा message यहाँ पे आपको मिला है तो यह तो हुई past की बात आईए देखते हैं कि आप दोनों का future कैसा रहेगा आप दोनों का equation कैसा रहेगा आप दोनों की compatibility कैसी रहेगी वो सारे questions के answers ढूणने की कोशिश करते है बहुत ही अच्छे cards यहाँ पे निकले है मुझे लगता है कि उनको surprise देना बहुत अच्छा लगेगा और वो आपको बहुत सारे surprises देंगे future में ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है आप दोनों एक दूसरे के साथ पागलपंती के हदे पार करेंगे और बहुत सारे fun moments आपकी life में रहेंगे यह भी एक thought मुझे यहाँ पे आ रहा है और आप दोनों घंटों एक दूसरे के साथ chatting कर सकते हैं बाते कर सकते हैं और एक दूसरे के company आप बहुत ही ददा enjoy करेंगे यह भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है आप दोनों में से एक जो है वो बहुत talkative होगा और एक जो person है वो अच्छा listener होगा तो एक बहुत ही अच्छा match यहाँ पे मुझे दिखता है आप दोनों की chemistry भी बहुत अच्छी रहेगी आपका bond बहुत अच्छा रहेगा और आप दोनों एक दूसरे के साथ अपना true self दिखाएंगे आपको कुछ भी pretend नहीं करना पड़ेगा आप जैसे है वैसे ही उनके सामने रहेंगे और बहुत पागलपन्तिकी और बहुत ज़ादा enjoy करेंगे fun moments रहेंगे, मस्ती करेंगे ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है आपकी जो future spouse है उनको poetry बहुत पसंद होगी literature पढ़ना उनको बहुत पसंद होगा उनकी reading की habit हो सकती है ये भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है उनको music सुनना बहुत पसंद होगा और मुझे ये भी thought आ रहा है कि वो गाते भी बहुत अच्छा होंगे ये भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है तो वो color premie होंगे और जितने भी arts है वो सारे arts को enjoy करेंगे ये भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है तो आईए देखते हैं कि आप आपकी meeting कैसी रहेगी उनका first impression कैसा रहेगा ये सब चीज़े देख लेते हैं अब लोग common friends के जरीए या फिर किसी mediator के जरीए या फिर common relative के जरीए मिलने के chances है और आप दोनों को मिलते ही पता चल जाएगा कि यही वो person है जिसके साथ में अपनी जिन्दगी बिता सकता हो या बिता सकती हो बहुत जल्दी panic हो जाते हो आपको tension हो जाती है ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर लग रहा है थोड़े से आप sensitive हो और emotionally थोड़े सी weak हो यह भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है जुलाई मैने में आप लोगों के मिलने के chances से जुन जो जे जेनरल रेडिंग है तो यह सभी पर लागू नहीं होगा उनकी mesmerizing personality रहेगी और उनसे मिलने के बाद आप उनको भूल नहीं पाएंगे ऐसी उनकी personality रहेगी फर्स्ट meeting में ही आप दोनों एक दुसरे से बहुत ज़़ा इंप्रेस हो जाएंगे और दूर जाने के बाद भी एक दुसरे के बारे में ही सोचेंगे ऐसा एक thought मुझे यहाँ पे आ रहे है तो आपकी meeting जो है वो बहुत यादगार रह सकती है और भी क्या suggestions है वो भी देख लेते हैं मुझे ऐसे लगता है कि आप दोनों में से किसी एक ने या फिर दोनों ने भी प्यार में धोका खाया है या फिर relationships related कोई problem को face किया है या तो शादी होके टूटी है या फिर सगाई होके टूटी है या फिर break up से आप लोग गुजरे हो ये एक strong vibe मुझे यहाँ पे मिल रहा है past के bitter experience के वज़े से आप लोग life में आगे नहीं बढ़ पा रहे है तो आपने past को आपने लेड को करना है past memories को release करना है delete करना है ऐसा एक thought मुझे यहाँ पे आ रहा है आप जिस भी भगवान में यकीन रखते हैं उनका ध्यान कीजिए देखते हैं कि उनकी तरफ से आप लोगों के लिए क्या guidance है मुझे ऐसे लगता है कि आप दोनों में से कोई एक या फी दोनों भी कुछ कार्मिक पैगेज कैरी कर रहे है कुछ emotional wound कैरी कर रहे है और आपको healing की बहुत जरुवत है ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है सचे मन से किसी की मदद करना है किसी भूगे को खाना देना है जानवरों को खाना खिलाना है तो आपका cleansing अपने आप हो जाएगा और आपके तूटे दिल को भी थोड़ी सी राहत मिल जाएगी आपका आपनी जो emotional wound क्यारी रखा है वो भी भरने लग जाएगा तो वो guidance आप लोगों को मिला है कि आपने किसी की मदद करना है आप जो भी कर पाए वो आप कर सकते हो तो ये था मेरा analysis group 2 के लिए आई आगे बढ़ते हैं और group 3 के बारे में tarot cards क्या कह रहे हैं ये जानने की कोशिश करते हैं हलो group 3 तो आईए देखते हैं कि आपके future spouse की personality कैसी रहेगी आप दोनों की बीच का equation कैसा रहेगा आपकी compatibility कैसी रहेगी और आप उनसे कब कैसे और कहा मिलेंगे कुनसा जरियार रहेगा ये सारे questions के answers जूणने की कोशिश करते हैं सबसे पहले तो मैं बता दू कि आपकी जो future spouse है वो बहुत ज़्यदा successful रहेंगे और वो job से ज़्यदा businessman होने के chances मुझे यहाँ पे लग रहे है अगर वो job में भी है तो बहुत higher position पे है और established है financially बहुत ज़्यदा strong है generous है practical है responsible है और professional उनमे एक professional attitude है indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है और बहुत ज़्यदा warm, sensible, thoughtful, creative person है ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है तो बहुत एच्छी personality यहाँ पे उभर के आई है group 3 जो है वो पैसो के मामले में बहुत लखी रहेगा ऐसा मैं आप लोगों को बता दू आपकी शादी financially strong घर में होगी या फिर after marriage financial growth हो जाएगा और आप लोग well established रहेंगे आपकी जो life है वो full of luxury रहेगी बहुत comfortable life आपकी होगी यहाँ पे मैंने तीन cards निकाले है इसमें से दो cards आपकी और आपके future spouse की personality को represent करेंगे और यह जो third card है यह आप दोनों के बीच के equation को describe करेगा आप दोनों के बीच के dynamic को describe करेगा आप दोनों के रिष्टे को describe करेगा तो first personality क्या है वो देख लेते है वाउ बहुत अच्छा card यहाँ पे उभर के आया है आपकी जो future spouse है वो बहुत जदा talented और उनकी amazing personality हो सकती है उनकी fan following बहुत अच्छी हो सकती है और वो बहुत जदा popular होने के भी chances है ऐसी कोई चीज होगी ही नहीं जो इनको आती नहीं हो यह multi talented होने के भी chances है एक fearless attitude इनका रहेगा और यह बहुत जदा brave और courage एक needer personality इनकी रहेगी एक दबंग attitude इन लोगों का रहेगा और इनको हारना कभी भी पसंद नहीं आएगा इनकी race तभी खतम होगी जब यह लोग जीत जाएंगे इन लोगों में एक fighter spirit होगा जो कभी भी give up नहीं करेगा यह लोग अपने goals को set करते हैं और उनको achieve करते हैं और तब तक हार नहीं मानते हैं जब तक यह लोग जीत नहीं जाते हैं बहुत ही जदा अच्छी personality यहां पर उभर की आई है और इनको पहली बार देखके आप देखते ही रह जाओ ऐसी personality उभर की आई है looks में कम जादा हो सकता है मगर personality जो होती है उनकी जो qualities है वो ऐसी रहेगी कि आप इन से impress हो जाएंगे और इनके रंग में रंग जाएंगे ऐसी personality यहां पर उभर की आई है दूसरी जो personality है उनमें child-like innocence है और ये लोग किसी पे भी easily trust कर देते है किसी की भी बातों में आ जाते है ऐसी एक personality यहां पर उभर की आई है ये लोग day-dreamer हो सकते है मुझे ऐसे लगता है कि बाहर की दुनिया इन लोगों ने नहीं देखी है और इनको नहीं पता है कि बाहर की लोग कैसे होते है बाहर की दुनिया कैसे होती है और ये लोग इतने experience नहीं है ऐसा भी एक thought मुझे यहां पे आ रहा है तो एक child-like innocence इन लोगों में है ये लोग young energy में यहां पे देख सकती हूँ creative हो सकते है खुश मिजास fun-loving personality इन लोगों की हो सकती है ये लोग बहुत ज़्यदा गहराई से नहीं सोचते है बिंदास attitude मुझे यहां पे दिखता है तो दूसरी personality में मुझे young energy दिखती है और first personality जो है वो बहुत ज़्यदा talented personality उभर के आई है आप दोनों के बीच का जो equation है वो बहुत ज़्यदा कार्ड यहां पे निकल के आया है मुझे इससे लगता है कि आप दोनों के आप दोनों में से 1% जो है वो थोड़ा सा maturity में कम है थोड़ा सा कम mature है या फिर थोड़ा सा irresponsible है क्योंकि वो बच्चों जैसा है मगर शादी के बाद वो बहुत ज़्यदा और्गनाईज हो जाएगा उन लोगों में discipline आ जाएगा और बहुत ज़्यदा चेंज उन में आ जाएगा और वो एक जिम्मेदार इंसान बन जाएगे और आप दोनों का equation बहुत ही अच्छा रहेगा एक दूसरे के life में growth ले आएगा prosperity ले आएगा तो बहुत ही अच्छा equation यहाँ पर उभर के आया है और भी ज़्यदा detail में जानने की कोशिश करते है group 3 के लोगों में कैसे chemistry रहेगी compatibility कैसे रहेगी please guide कीजिए बहुत है जैसे treat करेंगे ऐसा मैं आप लोगों को बता दू वो लोग आपको रानी बना के रखेंगे बहुत ही romantic रिष्टा में यहाँ पर देख सकती हूँ आप दोनों को एक दूसरे की company आप दोनों भी एक दूसरे की company बहुत enjoy करेंगे हाथ पकड़ना बाल सहलाना यह सारी हरकते आप लोग करेंगे बहुत ही cute रिष्टा में यहाँ पर देख सकती हूँ आप दोनों एक दूसरे के साथ सारी चीज़े शेयर करेंगे जो भी आपके दिल की बात है वो आप बिना डरे उनको बता पाएंगे एक friendly रिष्टा में यहाँ पर देख सकती हो और मुझे इसे लगता है कि जब आप लोग एक दूसरे से मिलेंगे तब आप एक दूसरे के बिना एक minute भी नहीं रह पाएंगे और बहुत ही अच्छी life आप लोग जी सकते हैं ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है आप दोनों के बीच में प्यार होगा, respect होगा, trust होगा, जो भी relationship goals है वो सारे आप लोग अच्छीव कर लेंगे ऐसा मैं आप लोगों को बता दू तो आईए देखते हैं कि आप लोग कब और कैसे मिलेंगे, आपका first impression कैसा रहेगा आप लोग एक दूसरे से मिल सकते हैं सभी एक इंडिकेशन मुझे है आप लोग आप लोग दूसरे से मिल सकते हैं पर मिल रहा है, आप लोग किसी शादी में मिलोगे या फिर किसी wedding में या फिर किसी function में मिलने के chances है याने आप लोग जब एक दूसरे से मिलेंगे तब खुशियों वाला महोल रहेगा, फिर वो छोटा सा get together भी हो सकता है या फिर wedding भी हो सकती है मैं तो ये बोलूँगी कि जो सपने हर लड़की या लड़का देखते हैं, वो सारे सपने पूरे होने वाला रिष्टा यहां पर मैं देख सकती हो और भी क्या suggestions आप लोगों के लिए निकला है, वो देख लेते हैं सब कुछ अच्छा है, बढ़िया है, मगर शादी का दूसरा नाम adjustment होता है, तो आपको adjustment भी रखने पड़ेंगे कुछ न कुछ adjustment आपको करने पड़ेंगे, ऐसा भी एक indication मुझे यहां पर मिल रहा है बड़े घर में जाने के बाद भी बहुत सरी responsibilities को आपको सामना करना पड़ सकता है सबकी expectations को पूरा करने के लिए आपको कुछ adjustments करने पड़ सकते हैं, ऐसा भी एक thought मुझे यहां पर आ रहा है आप जिस भी भगवाम में यकीन रखते हैं उनका ध्यान कीजिए, दिखते हैं आप लोगों के लिए क्या guidance निकला है मुझे ऐसे लगता है कि आपकी जो future spouse है वो लोगों को guide करते हैं, उनको राह दिखाते हैं यह भी एक possibility हो सकती है सचे मन से किसी एक इनसान की आप लोगोंने मदद करनी चाहिए, इससा suggestion मैं आपको यहां पर दूँगी तो यह था मेरा analysis group 3 के लिए, आईए आगे बढ़ते हैं और group 4 के बारे में tarot cards क्या कह रहे हैं, यह जानने की कोशिश करते हैं तो आईए देखते हैं कि आपके future spouse की personality कैसी रहेगी, आपके दोनों के बीच का equation कैसा रहेगा, compatibility कैसी रहेगी, आप उनसे कब कैसे और कहां मिलेंगे, यह सारे questions के answers ढूणने की कोशिश करते हैं वो बहुत जदा brilliant हो सकते हैं, बहुत जदा diplomatic हो सकते हैं, और इनका दिमाग गजब का तेज हो सकता है यह logical analysis में expert हो सकते हैं, बहुत जदा confident personality यहाँ पे उभरके आई है और mental और emotional balance मुझे यहाँ पे दिख रहा है independent experience, realistic personality इनकी हो सकती है यहाँ पे मैंने तीन cards निकाले हैं इसमें से दो cards आपको और आपके future spouse को represent करते हैं मैं दोनों भी energies को describe करूँगी, आप जिससे भी resonate होते हो वो आप हो और दूसरे आपके future spouse है third card जो है, वो आप दोनों की बीच के equation को represent करेगा आप दोनों की बीच का रिष्टा कैसा रहेगा, compatibility कैसे रहेगी और आप दोनों में chemistry कैसे रहेगी, ये दरशाएगा मुझे ऐसे लगता है कि ये लोग बहुत जदा workaholic होंगे ये लोग हर काम को perfection के साथ करेंगे इनको कोई भी काम, कुछ भी करना हो तो इनके पास एक perfect plan रहेगा और ये as per plan ही जाएंगे, ऐसा भी एक indication मुझे आपे मिल रहा है ये लोग बहुत जदा well organized रहेंगे, perfectionist रहेंगे और ये अपने काम में अपना 100% देंगे और सिर्फ अपने professional life में ही अपना 100% देंगे, ऐसा नहीं अपने personal life में भी ये लोग अपना 100% देंगे ये लोग बहुत जदा different हो सकते हैं, हटके हो सकते हैं और इनके जो thinking है, वो चार लोगों से different हो सकती है चार लोग जैसा सोचते हैं, वैसा ये लोग बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे एक बहुत different personality इनकी हो सकती है ये लोग out of the box जाके सोचते हैं और इनके पास innovative ideas होते हैं, ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पे मिल रहा है ऐसे तो ये लोग बहुत कामली सारी चीजों को handle करते हैं और ठंडे दिमाग से ही सोचते हैं, मगर जब इनके patience ये लोग lose करते हैं तब कुछ बड़ी बात हो सकती है, याने सो सुनार की और एक लुहार की ऐसा इनका गुसा हो सकता है ये लोग जब तक कुछ बोलेंगे नहीं, तब तक आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये लोग कितने talented है या इतनी बड़ी personality है ये आपको पता भी नहीं चलेगा इनको show off करना बिल्कुल पसंद नहीं होगा और ये लोग थोड़ी से quiet personality हो सकते हैं और ये लोग अपने talent को hide करके रखते हैं, ऐसा भी एक indication मुझे याँ पर मिल रहा है दूसरी जो personality है वो भी बहुत strong personality है, इनको injustice टॉलरेट नहीं होता है ये भी एक indication मुझे याँ पर मिल रहा है और ये लोग हमेशा सही का साथ देते हैं और गलत चीज़े टॉलरेट नहीं करते हैं मुझे इससे लगता है कि इन लोगों के life में बहुत सारे ups and downs आते हैं और ये लोगों ने छोटी से उमर में ही बहुत सारे responsibility अपने सर पे ले रखी है इन लोगों के budget 4 और 8 होने के chances भी है 4, 13, 22, 31 या फिर 8, 16, 26 होने के भी chances है जब आप लोग एक दुसरे से मिलेंगे तब आपकी destiny और ज़दा आप लोगों को favor करने लग जाएगी ऐसा भी एक thought मुझे याँ पे आ रहा है Positive judges आपको शादी के बाद मिलेंगे ऐसा भी एक indication मुझे याँ पे मिल रहा है Lady luck आपके life में आएगा ये भी एक thought मुझे याँ पे आ रहा है मगर आप लोगों को initial दिनों में कुछ ups and downs को face करना पड़ सकता है ये भी एक thought मुझे याँ पे आ रहा है एक दूसरे के साथ adjust होने में थोड़ा सा आपको time लग सकता है मगर वो जो radio होता है ना उसकी frequency जब तक adjust नहीं होती है तब तक खर-खर वाला sound होता है जैसे ही आप उस frequency को adjust कर लेते हैं sound की clarity आ जाती है वैसा ही कुछ initial days में आप लोगों के साथ हो सकता है मगर उसके बाद आप दोनों की tuning भी set हो जाएगी और आप दोनों का रिष्टा भी बहुत मजबूत हो जाएगा और भी आपके रिष्टे के बारे में जानने की कोशिश करते है मुझे ऐसे लगता है कि आप दोनों की बीच में बहुत ही अच्छी understanding होगी और आप दोनों को एक दुसरे को बहुत ही बख्षू भी पहचानेंगे जितने वो खुद को नहीं पहचानते हैं उतने जादा आप उनको समझने लग जाएंगे ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है और आप दोनों को एक दुसरे के साथ movies देखना हाथ पकड़ के घुमना ऐसे ही टहलना आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा मुझे ऐसे लगता है कि आप उनकी खुशियों में अपनी खुशिया ढूंडेंगे और आप एक perfect match होंगे मगर initially थोड़ा सा आपको struggle करना पड़ सकता है उसके बाद आपका जो रिष्टा है वो बहुत सदर स्ट्रॉंग हो जाएगा ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है उनकी जो features है वो बहुत अच्छे होने के chances है specially उनकी नाग बहुत cute रह सकती है ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है मुझे ऐसे लगता है कि आप दोनों एक दुसरे से जब मिलेंगे तब आप जिंदगी को और अच्छे से जीने लग जाएंगे आप नए नए तरीके उन लोगों को बताएंगे आप एक दुसरे को नए तरीके दिखाएंगे और एक दुसरे से सीख के आप और जादा बहतर तरीके से अपनी जिंदगी जियेंगे ऐसा भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है बहुत यह अच्छा equation आप दोनों में रहेगा बहुत अच्छा bond में यहाँ पर देख सकती हूँ तो आएए देखते हैं आप दोनों कब और कैसे मिलेंगे और आपका first meeting कैसा रहेगा first impression आप लोगों का कैसा रहेगा यह भी देख लेते हैं आपकी जो future spouse है उनके fire sign होने के chances है एक possibility मुझे यह भी लग रही है कि जब आपका दिल तूट जाएगा तब आप उनसे मिलेंगे यानि उनसे मिलने के पहले आप किसी break up को face कर सकते हैं यह भी एक possibility मुझे यहाँ पर समझ में आ रही है फेब या मार्च मेने में आप दोनों एक दूसरे से मिल सकते हैं यह भी एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है बगर कुछ लोगों के लिए यह time frame जो है वो थोड़ा सा late हो सकता है late का card यहाँ पर उभर के आया है तो कुछ लोगों के लिए फेब और मार्च है और कुछ लोगों के लिए इससे भी ज़दा late हो सकता है आप लोगों के arrange marriage होने के chances मुझे ज़ादा लग रहे है आप लोग परिवार द्वारा मिलेंगे यह भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है जब आप लोग एक दुसरे से मिलेंगे तो पहली ही meeting में आप दोनों comfortable हो जाएंगे ऐसा नहीं है दिरे दिरे आप लोग open up होंगे दिरे दिरे आपका रिष्टा grow होगा बगर आप दोनों एक दुसरे को पसंद जरूर करेंगे और दिरे दिरे आपकी जो liking है वो प्यार में बदल जाएगी ऐसा भी एक thought मुझे यहाँ पर आ रहा है समय के साथ आपका रिष्टा grow होगा यह एक indication मुझे यहाँ पर मिल रहा है और भी क्या messages से वो भी देख लेते हैं शादी में हमेशा दूसरे की खुशी को ज़्यादा importance देना चाहिए वो ही suggestion में आप लोगों को दोंगी जब आप दोनों भी एक दूसरे की खुशी को ज़्यादा importance देंगे तो दोनों भी खुश रहेंगे वो आपकी खुशी को ज़्यादा importance देंगे तो आप खुश हो जाएंगे और आप उनकी खुशी को ज़्यादा importance देंगे तो वो खुश हो जाएंगे तो हमीशा शादी का मतलब यही होता है कि जब आप खुद से उपर उठके सामने वाले के बारे में सोचे, companionship तो वो ही कहलाती है, जब हम एक दुसरे की खुशी के बारे में सोचे, एक खुद की खुशी से ज़ादा हम जब दुसरे की खुशी के बारे में सोचने लग जाते हैं, तो वो शादी definitely successful हो ही जाती है, तो वो ही चीज़ आपको करना है, एक दुसरे की खुशियों का ध्यान आपको रखना है, आप जिस भी भगवान में यकीन रखते हैं, उनका ध्यान कीजिए, देखते ही कि आप लोगों के लिए क्या messages निकले हैं, आप लोगों ने शीव जी के उपासना करना चाहिए, ऐसा एक message यहाँ पे निकला है, और आप दोनों का जो union है, वो perfect balance रहेगा, और जो भी कमिया आप दोनों के life में है, वो पूरी करने वाला इंसान आपको मिलेगा, ऐसा मैं आप लोगों को बता दू, तो यह था मेरा analysis group 4 के लिए, तो यह था मेरा analysis चारों group के लिए, आशा करती हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को interesting और informative लगी हो, और आप आपकी life sales से resonate भी कर पाए हो, अभी तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाई एंटे केर आपकी हुआ है, तो यह था मेरा आपकी लिए, आपकी हुआ है फिर मिलेंगे,